जब सन उन्नीस में आपने धर्म के आधार पर जो इस्लामिक रिपब्लिक बना ही दिया था पाकिस्तान को, तो फिर इसको हिंदू राष्ट्र क्यों नहीं बनाया?
अगर पाकिस्तान मुस्लिम राष्ट्र बन सकता है तो भारत को हिंदू राष्ट्र क्यों नहीं बनाया?
हाँ बिल्कुल, पाकिस्तान ने मुस्लिम राष्ट्र बनकर जो झंडे गाड़े हैं, भारत भी वही गाड़ देता। और हिंदू राष्ट्र बनाना तो यूं मैगी बनाने जितना आसान था कि मोदी की तरह नेहरू रात को आठ बजे लाइव आते और बोल देते कि आज रात बारह बजे से भारत हिंदू राष्ट्र है और भारत हिंदू राष्ट्र बन जाता। क्या हालत होती देश की अगर भारत ऐसा बेवकूफाना फैसला करता, इसके बारे में बताएंगे। लेकिन पहले ये बताइए, अगर भारत हिंदू राष्ट्र बन जाता, अगर भारत को हिंदू राष्ट्र ही बनाना था, तो क्या मुंह दिखाते भगत सिंह को, क्या मुंह दिखाते करतार सिंह सराभा को, उधम सिंह को, किस मुंह से नाम लेते अजीत सिंह का, किस मुंह से नाम लेते जो तमाम सिख क्रांतिकारी हैं जिन्होंने अपनी जान कुर्बान कर दी इस देश की आजादी के लिए, क्या बोलते उनको? तुम लोगों की कुर्बानियां तो सिर्फ इसलिए ली गई है क्योंकि हमें तो हिंदू राष्ट्र बनाना था। क्या मुंह दिखाते उन तमाम जो मुस्लिम क्रांतिकारी हैं जिन्होंने इस देश को आजाद करवाने के लिए अपना सारा जीवन कुर्बान कर दिया, अशफाक उल्लाह खान को, बहादुर शाह जफर को, खान अब्दुल गफ्फार खान को, क्या मुंह दिखाते? आजाद हिंद फौज में जो सुभाष चंद्र बोस के साथ मुस्लिम क्रांतिकारी थे, कंधे से कंधा मिलाकर इस देश को आजाद करवाने के लिए लड़ रहे थे, उनको क्या बोलते कि तुम लोगों की कुर्बानी तो बस इसलिए लिए है क्योंकि हम तो हिंदू राष्ट्र बनाना चाहते थे। अबे बेवकूफी होती बहुत बड़ी, क्योंकि अंग्रेजों ने ये जिस तरीके का भारत आज देख रहे हो ना, ऐसा भारत बनाकर नहीं छोड़ा था। अंग्रेजों ने तो कह दिया था कि हम तो जा रहे हैं, साढ़े पांच सौ रियासतें थी, जिसकी जो मर्जी वो करो, जिसको पाकिस्तान के साथ जाना है चले जाओ, हिंदुस्तान के साथ रहना है रहो, अपना अलग देश बनाना है तो बनाओ। बहुत सारे तो राजे महाराजे नवाब यही चाहते थे कि हम तो अपना अलग देश बनाएंगे, जहां पर दूसरे धर्म के लोगों की आबादी ज्यादा थी, दूसरे धर्म का कोई नवाब या राजा था, बहुत सारे पाकिस्तान के साथ जाना चाहते थे, अलग देश बनाना चाहते थे, क्योंकि किसको नहीं अच्छा लगता कि हम तो अपने देश के प्रधानमंत्री बनेंगे, राष्ट्रपति बनेंगे, अपने अपने देश के सारे मोदी बनना चाहते थे। पता है देश का नक्शा कैसा होता? कहीं ये जूनागढ़ है, कहीं ये हैदराबाद है, कहीं ये पंजाब है, खालिस्तान है, कहीं ये कश्मीर है, कहीं ये पश्चिम बंगाल है। ये नहीं है कि भाई ये पाकिस्तान अलग है तो सारे मुसलमान वहां चले जाएं, एक हिस्सा काट के पाकिस्तान बना दिया और दूसरे हिस्से में सारे हिंदू रहें, ऐसा नहीं होने वाला था। ये होने वाला था कि यहां एक स्टेट है भारत का, फिर उसके बाद ये पाकिस्तान का कोई स्टेट आ गया, फिर उसके साथ लगता कोई दूसरा देश है, फिर उसके बाद भारत का कोई स्टेट है, फिर कोई पाकिस्तान का स्टेट है। चारों तरफ हर स्टेट के इर्द गिर्द कोई अलग देश होता या पाकिस्तान का कोई राज्य होता। किससे लड़ते?
कितना लड़ते, क्या स्थिति होती, सोच सकते हो? हिंदू राष्ट्र क्यों नहीं बनाया? इंस्टाग्राम की रील देखकर इतिहास नहीं समझा जा सकता। थोड़ा सा स्टडी करो कि किस तरीके से साढ़े पांच सौ रियासतों को मिलाया गया था। तमाम जाति धर्म के लोगों को यह कहा गया था कि भारत के साथ आइए, समान अधिकार मिलेगा, सभी धर्मों को सम्मान मिलेगा और यह किसी एक धर्म का राष्ट्र नहीं बनेगा। तब जाकर हमारा आज का भारत बना था।